ओम गण गणबती नमा, रादे रादे, जै श्री क्रिश्ना अब हम कार्तिक महात्तम के तीसरे अध्याय का पार्ट आरंब करते हैं सत्य भामा बोली कि हे भगवान, आप काल सोरोप है और काल के संपून भाग समान है तब फिर कार्तिक मास ही क्यों आपको श्रेष्ट है हे धिव, सब किधियों में, एकादशी और सब महीनों में, कार्तिक का महीना ही आपको क्यों प्रिय है श्री क्रिश्न बोली कि हे कान्ती, तुमने अच्छा प्रश्न किया है एक आगरिचित तो होकर बेन के पुत्र प्रथु और महर्शी नारत का सम्वान सुनो जिसे पहले प्रथु ने नारत से पुछा तम नारत जी ने कार्तिक मास की श्रेश्टता कही नारत जी बोले पहले सागर का पुत्र शंक नामक राक्षर ट्रलोकी के मत्रे में समर्थ उसने संपून देवताओं को जीत स्वर्ग से निकाल कर इंदरादी संपून लोगपालों के अधिकार अपने हाथ में कट लिये सब देवता उसके भै के मारे अपने अपने इस्त्री पुत्र आदी लेकर बहुत वर्ष तक सुमेरु परवत की गुफाओं में वास करते रहे जब देवता गुफाओं में रह रहे थे तब शंखासुर ने विचार किया मैंने देवताओं को तो जीत लिया है तो भी वे बलवान मालूम होते हैं हाँ अब जान पड़ा कि वे सब वेद मंत्रों से युक्त हैं इससे उनके वेद मंत्रों का हरन करने से वे सब बलगीन हो जाएंगे ऐसा विचार करके वेह असुर विष्णो भगवान को नीद से ग्रस्त देख कर स्वेंबू ब्रह्माजी के लोक में जाकर वहां से वेदों को निकाल कर चलने को ततपर हुआ तब वे उसके वेह के मारे यक के मंत्र और बीचो समीत जल में प्रवेश कर गए तब तो वेह शंखासुर भी उन्हें ढूनता हुआ समुन्दर के वीतर विचडने लगा प्रतुवे वेद एक स्थान पर कहीं भी प्राप्त ने हुए पीछे से ब्रह्माजी सब देवताओं को संग लेकर और पूजा की सब सामगरी इकटी कर वेकुंट में विश्णु भगवान की शरण में गए वहां उनके जागने के निमित सब देवता गानी बजाने लगे और गंद धूब बार बार देने लगे उनकी भगती से संतुष्ट होकर भगवान ने नेत्र खोले तब सब देवताओं ने विश्णु भगवान की दर्शन किये और शोड़ोप चार से पूजा करके दंडवत प्रित्वी पर गिर पड़े तब तो माधव भगवान उनसे कहने लगे कि हे देवगण मैं तुम्हारे भजन, कीरतन, आदिकार्यों से प्रसन हुआ हूँ आप लोगों की जो भी मनुकामना है मैं उसको अवश्य पोण करूँगा आश्रिन शुक्रमक्ष की इकादशी से देव उपनी इकादशी तक प्रहर भर रातरी रहे तब सी जो मनुष्य तुम्हारी तरे भजन, कीरतन करेंगे आएंगे वे मुझे प्रसन कर, मुझे प्राप्त होंगे शंखासुर जिन वेदों को हर लाया है, वे सब जल में इस्थिर हैं, उन्हें में शंखासुर को मार कर लाओंगा अपसी बीज मंत्र समीत सब वेद प्रतिवर्श कार्थिक के महीने में सदा जल में निवास करेंगे मतस्य रूप धारण कर, मैं जल में जाता हूँ, तुम संपूर मुनियों को लेकर संग आओ इस लोग में जो अच्छे मनुष्य प्राते काल इस्नान करते हैं, वे निश्चे ही अक्षत इस्नान के फल को प्राप्त करते हैं जो कार्दिक में सदा व्रत करते हैं, उनको हे इंद्र, तुम मेरे लोग में पहुचा दिया करो हे यम, तुम सदा उनकी विगनों से रक्षा करते रहो और हे वरोन, तुम उनको पुत्र, पौत्र आदी देते रहो हे कुबेर, तुम उनकी धन व्रद्धी करते रहो, जिससे ये मेरा रूप धारण कर साक्षात जीवन मुक्त हो जाए और हे अन्य देवताओं, जो जन्म से मरण तक उन बातों को धारण करते हैं, वे तुम्हारे द्वारा भी पूज्जे हैं जैसे तुमने मुझे इकादिशी को जगाया है, इसी लिए यह तिथी सदा मनानी योग्य होगी इस प्रकार ये तीसरा अत्याई अब समाप्त होता है बोलो रादे रादे, जैश्रे कृष्णा